उदाहरन पांच प्रश्ण सनलगन चित्र में चार किर्णे O-P, O-Q, O-R और O-S हैं सिद्धि कीजिए कि कोण P-O-Q, धन कोण Q-O-R, धन कोण S-O-R, धन कोण P-O-S बराबर 360 अंश है हल दिये गए चित्र में किर्ण O-Q को एक बिंदू T तक बढ़ा दें जैसा अगले चित्र क्रमांग 23 में आप देख सकते हैं ताकि T-O-Q एक रेखा हो जाए अब चित्र से स्पस्ट है कि किर्ण O-P रेखा T-Q पर है अता है रेखी Q में कोण T-O-P धन कोण P-O-Q बराबर 180 अंश यह समिकर नंबर हुआ हमारा एक इसी तरह से आप चित्र 23 पर फिर से देखिए किर्ण O-S भी रेखा T-Q पर है अता है रेखी Q में कोण T-O-S धन कोण S-O-Q बराबर 180 अंश समिकर नंबर दो समिकर दो समिकर एक और दो को जोड़ने पर कोन T-O-P धन कोन P-O-Q धन कोन T-O-S धन कोन S-O-Q बराबर 180 अंश धन 180 या हम लिख सकते हैं कि कोन T-O-P धन कोन P-O-Q धन कोन T-O-S धन कोन S-O-Q बराबर 360 अंश समिकर नंबर पुना चित्र देखिए चित्र से इस पस्थ है कि कोन T-O-P धन कोन T-O-S बराबर कोन P-O-S या हम ऐसा लिख सकते हैं इसको कोन T-O-P बराबर कोन P-O-S रिन कोन T-O-S या समिकर नंबर चार फिर से आप चित्र देखिए चित्र से एक और संबंध में प्राप्त होता है कोन S-O-Q बराबर कोन S-O-R धन कोन Q-O-R समिकर नंबर 5 समिकर नंबर 3 में समिकर नंबर 4 और समिकर नंबर 5 से मान रखने पर कोन P-O-S रिन कोन T-O-S धन कोन P-O-Q धन कोन T-O-S धन कोन S-O-R धन कोंड क्यू ओ आर बराबर तीन सो साथ अंश यहाँ पर देखें रिंड कोंड ती ओ एस और धन कोंड ती ओ एस है इसलिए हम आगे लिख सकते हैं कोंड पी ओ क्यू धन कोंड क्यू ओ आर धन कोंड सो आर धन कोंड पी ओ एस बराबर तीन सो साथ अंश यही सिद्ध करना था